नमस्कार, मैं हूं rajmohan tiwari और आप देख रहे हैं Live Bihar. Bihar में नई सरकार के गठन के बाद सत्रहवीं विधानसभा का पहला सत्र आज बुलाया गया है, जिसमें जो नवनिर्वाचित विधायक हैं उन्हें शपथ दिलवाया जा रहा है। लेकिन इस शपथ ग्रहण समारोह के दौरान कुछ अजीबोगरीब घटना भी देखने को मिली है। कुछ समय के लिए विधानसभा में अजीबोगरीब जो घटना है वो पैदा हो गई थी, जब AIMIM के विधायक, amour से विधायक हैं Akhtarul Iman, उन्होंने सवाल खड़ा कर दिया था Hindustan शब्द पर। जी हां, amour से विधायक Akhtarul Iman को जब सदस्यता की शपथ लेने का नाम उच्च बुलाया गया, उसके बाद उन्होंने खड़े होकर प्रोटेम स्पीकर जीतन राम मांझी से कहा कि उन्हें जो पत्र दिया गया है शपथ ग्रहण का, उसमें Hindustan शब्द का इस्तेमाल किया गया है। उन्होंने प्रोटेम स्पीकर से इस बात की गुजारिश की कि Hindustan शब्द की जगह भारत शब्द का वो इस्तेमाल करना चाहते हैं। हालांकि प्रोटेम स्पीकर जीतन राम मांझी उनके इस गुजारिश को मान गए। आपको बता दें कि उन्होंने ये बात कही है कि भारत शब्द का इस्तेमाल हिंदी या फिर मैथिली दोनों ही भाषाओं में जिन्होंने शपथ लिया उसमें भारत शब्द का इस्तेमाल किया गया था, लेकिन क्योंकि AIMIM के विधायक Akhtarul Iman को उर्दू में शपथ लेना था, इसलिए वहां पर Hindustan शब्द का इस्तेमाल किया गया था। उन्होंने Akhtarul Iman ने कहा कि वो Hindustan का नहीं बल्कि भारत के संविधान की शपथ लेना चाहते हैं, इसलिए वहां पर Hindustan शब्द की जगह भारत शब्द का इस्तेमाल हो। हालांकि इस पूरे घटनाक्रम के बाद माहौल और भी ज़्यादा गर्म हो गया है, जब बीजेपी के पूर्व मंत्री और मोतिहारी से विधायक प्रमोद कुमार ने यह कह दिया कि जो Hindustan शब्द का इस्तेमाल नहीं कर सकते उन्हें पाकिस्तान चले जाना चाहिए। जी हाँ, इस पूरे घटनाक्रम के बाद बीजेपी के पूर्व मंत्री रहे और बीजेपी मोतिहारी से इस बार विधायक बने हैं प्रमोद कुमार, उन्होंने सीधे-सीधे कहा है कि वो विधायक, वो प्रतिनिधि जो Hindustan शब्द नहीं बोल सकता है उसे भारत में रहने का हक नहीं है। वो अलगाववाद को पैदा करते हैं, उन्हें भारत नहीं बल्कि पाकिस्तान में चले जाना चाहिए। हालांकि आपको बता दें कि जो Akhtarul Iman ने गुजारिश की थी प्रोटेम स्पीकर जीतन राम मांझी से, उसमें कुछ गलत नहीं था। हालांकि यह शब्द जरूर, ये एक बात है कि उर्दू में Hindustan शब्द का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन क्योंकि संविधान में कहीं भी Hindustan शब्द का इस्तेमाल नहीं है, इसलिए AIMIM के विधायक अपनी जगह जरूर सही है। हालांकि जिस तरह से बीजेपी के नेता लगातार विरोध करने वालों को पाकिस्तान भेजने की बातें करते हैं, उसी तरह आज फिर एक बार हमें ये सुनने को मिला कि जब एक विधायक अपने एक बात को, एक शब्द को लेकर किसी प्रोटेम स्पीकर से गुजारिश करता है और उसके बाद जब प्रोटेम स्पीकर उसको सही मानकर उसको शपथ भी दिलवा देते हैं, उसके बाद कोई पूर्व मंत्री ये कहता है कि उन्हें भारत में नहीं रहना चाहिए बल्कि पाकिस्तान चले जाना चाहिए। हालांकि यह मामला और कितना गर्म होगा ये देखने वाली बात होगी, लेकिन फिलहाल इस मामले ने तूल पकड़ना शुरू कर दिया है। फिलहाल के खबर में इतना ही। खबरों में लगातार बने रहने के लिए हमारे चैनल Live Bihar को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन की घंटी जरूर दबाएं। धन्यवाद।